नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में हम देखेंगे आपका Class9thmaths में जो आपका चैप्टर नंबर 7 चल रहा है, दैट इज Triangles. ठीक है, इसमें हम एक्सरसाइज 7.2 कर रहे थे स्टूडेंट, और क्वेश्चन नंबर 4 तक मैं आपको कंप्लीट बता चुका हूं। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वो वीडियो जरूर देखें स्टूडेंट। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 5 से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए, A B C and D B C are two isosceles triangle. ठीक है, कैसे ट्रायंगल स्टूडेंट? आइसोसेलेस ट्रायंगल, यानी कि इनमें दो साइड क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। डन। तो देखिए ये आपको दिख रहा होगा पिक्चर ऑलरेडी आपको मिल जाएगा इस नंबर से, सी फिगर पॉइंट सेवन थ्री थ्री। ठीक है, तो समझ में आ गया कि ए बी सी और डी बी सी क्या है, two isosceles triangle on the same base B C. उनका जो बेस है बी सी, यानी कि जो बी सी एक्चुअली वो कॉमन साइड है। ये देखिए पिक्चर देखिए, पिक्चर आपको NCERT बुक में ऑलरेडी मिल जाएगा। देखिए एक एक ट्रायंगल है A B C this and D B C, D B C. अब दोनों का बेस देखो, बी सी इसके लिए भी बेस है और बी सी इसके लिए भी बेस है। ठीक है, आप इस ट्रायंगल को उल्टा करके देख सकते हैं। ठीक है, मतलब कॉपी को घुमा के। डन बात। तो दो ट्रायंगल हैं और दोनों आइसोसेलेस ट्रायंगल हैं, ए बी सी और D B C with common same base. इनका बेस कैसा है, सेम है बी सी। ठीक है जी। So that angle A B D equal to angle A C D. आपको ये शो करना है एंगल ए बी डी, दिख रहा है आपको, ये वाला एंगल किसके इक्वल आना है, ए सी डी के, यानी कि इस वाले एंगल के इक्वल लाना है। ये दोनों एंगल आपको इक्वल दिखाने हैं। तो आपको गिवन, गिवन मतलब जो आपको दे रखा, तो आपको टू ट्रायंगल दे रखे हैं। ठीक है, टू आइसोलेस ट्रायंगल, आई बस में टू आइसोसेलेस Triangles, ट्रायंगल्स को शॉर्ट में ऐसा लिख देता हूँ। ठीक है, अब कौन कौन से आपके, एक तो ट्रायंगल ए बी सी है, आई बात में, एंड एक है आपका ट्रायंगल डी बी सी। ठीक है स्टूडेंट, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो दो ट्रायंगल है, two isosceles triangles, that is triangle A B C and triangle D B C. अब देखिए इसमें अगर मैं बोलूँ ए बी सी में, ठीक है, आई बस में कि इसमें दो साइड कौन कौन सी इक्वल है, A B equal to A C. देखिए आपको पिक्चर में ऑलरेडी बना के दिख रखा है, ये आपको खुद पता होना चाहिए कि आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो इसका मतलब दो साइड इक्वल होंगी होंगी। तो पिक्चर में देखिए ये आपको सिंगल मार्किंग दिख रही है, इसका मतलब ये इसके इक्वल है, यहाँ पे डबल मार्किंग कर दी, यानी कि ये इसके इक्वल है। ठीक है स्टूडेंट, तो आप लिख दीजिएगा खुद ही कि इन विच, कि जिसमें क्या है, ए बी किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है। ये लिखा नहीं है ऊपर, क्वेश्चन में लिखा है लेकिन पिक्चर में हमको दिख रहा है। ठीक है, एंड और दूसरा आप क्या बोलोगे स्टूडेंट, इसमें ये वाला साइड यानी कि बी डी किसके इक्वल होगा, आपका सी डी के इक्वल होगा, ठीक है। बी डी इक्वल टू आपका हो जाएगा डी सी। कोई दिक्कत, कोई भी प्रॉब्लम आई होप नहीं होनी चाहिए, that is B D equal to D C, ठीक है स्टूडेंट। तो ये आपने लिख लिया। अब टू प्रूफ क्या करना है, टू प्रूफ में आ जाता जो आपको लाना है, एंगल ए बी डी किसके इक्वल है, एंगल ए सी डी के इक्वल आपको लाना है। तो देखिए स्टूडेंट आप क्या करेंगे, यहाँ पे इन दोनों ट्रायंगल में इंडिविजुअल लेंगे, पहले ए बी सी में ले लो, ठीक है। प्रूफ करना शुरू करते हैं हम, तो ले रहे हैं हम इन ट्रायंगल किसमें जी, ए बी सी में लेंगे, ठीक है स्टूडेंट। इस ट्रायंगल ए बी सी में आपको क्या दिख रहा है कि आपको गिवन है भाई, क्या गिवन है कि ए बी किसके इक्वल है स्टूडेंट, ए सी के इक्वल है, ठीक है। देखिए ए बी किसके इक्वल है, ए सी के, ये आपको क्या है गिवन है, आपको रीजन लिखना पड़ेगा कि इक्वल क्यों लिखा, आपका गिवन है, यहाँ भी आपको दिख रहा होगा जो कि मैंने लिखा हुआ है। अब देखिए स्टूडेंट कि जब आइसोलेस ट्रायंगल में दो साइड इक्वल होती हैं तो उनके अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं इक्वल, यानी कि एंगल ए बी सी किसके इक्वल होगा, एंगल ए सी बी के इक्वल होगा। ये आपको मैंने थ्योरम कौन से पढ़ाई थी, थ्योरम नंबर 7.2, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं सो कि एंगल ए बी सी किसके इक्वल होगा, मैंने कहा एंगल ए सी बी के इक्वल होगा। आप लिखना पड़ेगा रीजन बाय थ्योरम कौन सी थी स्टूडेंट, थ्योरम थी ये 7.2 जो कि मैं आपको पीछे करा चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में ये वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। कि आपको बताया था कि जो एंगल अपोजिट में होते हैं किसके, angle opposite equal side in isosceles triangle are equal, वो इक्वल होते हैं, यानी कि ए बी सी ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, ए सी डी इस एंगल के इक्वल होता है। डन बात। तो इसको यहीं तक इसको छोड़ दीजिए, इसको चाहे तो आप क्या मान लीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट आप इसको मान सकते हैं। क्लियर है स्टूडेंट। अब दूसरा ट्रायंगल लो जो दूसरा कह रहा है, इन ट्रायंगल डी बी सी, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है आपको नीचे वाला डी बी सी, इसमें भी ये वाली साइड इसके इक्वल है, यानी कि आप बोल सकते हैं स्टूडेंट की बी डी किसके इक्वल है आपका, डी सी के इक्वल है, ठीक है स्टूडेंट। ये भी कहाँ से ले लिया आपने, गिवन से ले लिया। अब सेम ऐसी इसकी भी फिर दो एंगल इक्वल हो जाने चाहिए, ये वाला एंगल इसके इक्वल, क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है। तो थ्योरम 7.3 से आप बोल सकते हो एंगल डी बी सी, ठीक है, क्या बोलोगे, एंगल डी बी सी किसके इक्वल होगा, एंगल डी सी बी के इक्वल होगा, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू मान लो, और ये भी कहाँ से लिखा आपने, बाय थ्योरम नंबर कौन सी, 7.2 से आपने ये चीज भी कह दी, कोई दिक्कत नहीं है अभी तक, ठीक है जी। समझ में आ गया ना कौन सा, डी बी सी इक्वल होगा डी सी बी के। अब इन दोनों इक्वेशन को क्या कर दो स्टूडेंट, ऐड कर दीजिए, ठीक है। आप कीजिए एडिंग आपने ऐड करना है, ठीक है। Adding equation first and equation number second, इन दोनों को ऐड कीजिए तो angle A B C plus करेंगे एंगल, कौन सा वाला एंगल स्टूडेंट, आप ये वाला कीजिए, ये वाला इधर left hand side left hand से जुड़ेगा, राइट हैंड राइट हैंड से, ये प्लस ये, ठीक है। Angle A C B plus angle D C B. आप अब आप सोच रहे होंगे ऐड क्यों किया, देखिए A B C plus D B C, देखिए A A B C plus D B C, तो इन दोनों का प्लस ये वाला देखिए ए बी सी मतलब ये वाला और डी बी सी मतलब ये वाला, तो इन दोनों को मिला के एक पूरा एंगल बन रहा है that is A B D. तो इन दोनों का सम क्या हो रहा है, एंगल ए बी डी हो रहा है जी, सही है। ऐसी देखिए आगे यहाँ पर ए सी बी और D C B, A C B मतलब ये वाला एंगल और फिर प्लस हो रखा है डी सी बी यानी कि ये वाला, तो इन दोनों को मिला के क्या बन रहा है आपका, ये बड़ा एंगल बन रहा है that is A C D, ठीक है। तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा, एंगल ए सी डी, और यही आपको प्रूव करके लाना था, देखिए यही आपको शो करना था, डन। तो ये आपने क्या कर लिया स्टूडेंट, प्रूव्ड कर लिया, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स के, और स्टूडेंट बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पिक्चर आपको ऑलरेडी मिल जाएगा, ठीक है, बुक में NCERT बुक में। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी आराम से पढ़ते हैं। देखिए सबसे बड़ी बात है क्वेश्चन को समझना, अगर क्वेश्चन समझ गए तो कम से कम फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट काम तो वैसे ही सॉल्व हो जाता है, ठीक है। चलिए तो triangle A B C is an isosceles triangle. देखिए आपको पिक्चर दिख रहा होगा, ए बी सी कैसा ट्रायंगल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल, यानी कि दो साइड इसमें इक्वल होंगे और मार्किंग हो रही है, देखिए यानी कि ये वाला इसके इक्वल है, डन बात। In which A B equal to A C, खुद ही लिख रहा है, देखिए A B equal to A C, और नहीं बोलता तो हमको पिक्चर देख के समझ में भी आ रहा है कि अगर इसको आइसोसेलेस ट्रायंगल बोल रहा है और इन दोनों में सिंगल मार्किंग हो रखी है, इसका मतलब ये वाला इसके इक्वल होगा, ठीक है जी। फिर कह रहा है साइड बी ए, आपको जो साइड ये दिख रही है आपको बी ए, मतलब पहले मेन ये वाला ट्रायंगल था, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल नहीं था, यानी कि शुरुआत में जो बात कर रहा है, डन, दिख रहा है वो ए बी सी ये वाला ट्रायंगल था। फिर साइड जो बी ए है आपको दिख रहा होगा B A produce to D, इसको कहां तक बढ़ाना है, इस बी ए को डी तक बढ़ाना है, कहां तक, डी तक बढ़ाना है, कि सच that, और ऐसा होना चाहिए कि जो ए डी है, ये वाला ए डी, वो किसके इक्वल हो, ए बी के। मतलब अगर ये फोर सेंटीमीटर हो तो ये भी फोर सेंटीमीटर के इक्वल आपको आगे बढ़ाना है, प्रोड्यूस मतलब होता है आगे बढ़ाना है, बी ए, बी ए को कहां तक बढ़ाना है, प्रोड्यूस टू डी पॉइंट तक, और ऐसे बढ़ाना है सच that कि ए डी किसके इक्वल आए, ए बी के इक्वल होना चाहिए। सी फिगर 7.34, ये आपको एनसीईआरटी बुक में इस नंबर से मिल जाएगा पिक्चर, ठीक है। तो सो that आपको क्या शो करना है कि एंगल बी सी डी, आपका एंगल बी सी डी यानी कि ये वाला एंगल क्या लाना आपको, is a right angle. Right angle का मतलब 90 डिग्री, यानी कि जो एंगल सी है आपको 90 डिग्री बताना है, ठीक है स्टूडेंट। तो आप गिवन में लिख लें कि आपके पास गिवन में क्या है, ट्रायंगल ए बी सी है, ठीक है, Is an isosceles triangle, ठीक है जी। आइसोसेलेस ट्रायंगल मतलब जिसमें दो साइड इक्वल हो। डन बात, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, क्लियर है। इन विच, इसमें क्या दे रखा है स्टूडेंट, ये शॉर्ट में ट्रायंगल लिखा हुआ, इन विच ए बी किसके इक्वल है स्टूडेंट, ए सी के इक्वल है। डन। और ये भी दे रखा है साइड बी ए को कहाँ प्रोड्यूस किया, डी तक। और ये भी दे रखा है कि ए डी किसके इक्वल है आपका, ए बी के इक्वल है। ये सब आप गिवन में लिख दें। तो आपको क्या शो करना है कि angle B C D is a right angle, ठीक है। राइट एंगल कितने डिग्री का होता है, एग्जैक्टली 90 डिग्री। तो आप इसको ऐसे ही बोल सकते हैं कि angle B C D actually आपको कितना डिग्री दिखाना है, 90 डिग्री दिखाना है। अगर 90 डिग्री आ गया तो समझो राइट एंगल है, ठीक है जी। बात समझ में आ गई। चलिए तो शुरू करते हैं स्टूडेंट, हम एक एक करके पहले इसी ट्रायंगल में लेते हैं, ठीक है। हम किस वाले ट्रायंगल में, ए बी सी वाले ट्रायंगल में लो, ठीक है। अच्छा पहले एक बात जरा क्लियर कर लेते हैं हम स्टूडेंट कि ए बी इक्वल टू किसके, ए सी है, A B equal to A C है, तो ए डी इक्वल टू ये ए बी भी दे रखा है। तो देखिए दोनों में आपको ए बी क्या है, कॉमन है, इसका मतलब A B A C A D तीनों ही इक्वल होंगे। और देखो सिंगल मार्किंग हो भी रखी है क्योंकि ये वाली साइड ए डी किसके इक्वल है, देखिए ए बी, और ए बी किसके इक्वल है, ए सी। इसका मतलब ये तीनों आपस में क्या है, इक्वल होंगे, ठीक है। आई बात समझ में। तो सिंस आपका गिवन में क्या है, मैंने कहा ए बी किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है, आई बात समझ में। एंड आपका ये भी दे रखा है, मैंने कहा ए डी किसके इक्वल है, ए बी के इक्वल है, and A D equal to आपका ए बी। ये सब क्या क्या से दे रखा आपको, गिवन में दे रखा। डन बात। तो आप बोल सकते हैं स्टूडेंट, सो ए बी किसके इक्वल है, ए बी इक्वल टू है किसके, ए सी के, और किसके इक्वल है, ए डी, यानी कि तीनों एक्चुअली एक दूसरे के इक्वल है, ठीक है जी। क्योंकि A B equal to A C और A D equal to A B, देखिए यहाँ भी ए बी है, यहाँ भी ए बी है, तो इसका मतलब ए बी अगर ए सी है तो ए सी ए डी भी होगा, ठीक है, क्योंकि ए बी दोनों में कॉमन है। डन बात। तो ये मैंने तीनों को क्या कर दिया, इक्वल कर दिया, या आप ऐसे ही बोल सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर कि ए बी ए सी है और ए बी ए डी है, तो ए सी किसके इक्वल होगा, ए डी के इक्वल होगा। डन बात। एंड ए सी यहाँ पे किसके इक्वल होगा, ए डी के इक्वल होगा, जो कि आपको दिख भी रहा बल्कि यहाँ पे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको कोई जरूरी भी नहीं है, ये आपको दिख गया होगा कि तीनों ही इक्वल हैं। डन बात। चलिए अब इस ट्रायंगल में लो स्टूडेंट, पहले ए बी सी में, ठीक है, आपको दो ट्रायंगल दिख रहे हैं ना उसमें, in triangle A B C. Done बात। आपको याद होना चाहिए स्टूडेंट कि ये वाली एक्सरसाइज किस पे बेस है, एक्सरसाइज जो है थ्योरम 7.2 और थ्योरम नंबर 7.3 पे बेस है, ठीक है, उनको आप जरूर देखें। इन ट्रायंगल एबीसी में क्या दिख रहा है, इस ट्रायंगल एबीसी में कि ए बी किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है। ए बी इक्वल है स्टूडेंट किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है। आपने कहाँ से लिया ये, गिवन से उठा लिया जी। डन बात कि ये आपको दिख रहा है। और अभी बताया आपको मैंने पिछले क्वेश्चन में कि अगर आइसोलेस ट्रायंगल में दो साइड इक्वल होते हैं, ये और ये, तो उनके अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, यानी कि ये वाला एंगल इस एंगल के क्या होगा, इक्वल होगा हंड्रेड परसेंट। आई बात समझ में? तो देखिए एंगल कौन सा एंगल आपका ए, देखिए कौन कौन सा बोल रहा हूँ, ये वाली साइड इस साइड के इक्वल है, तो ए बी सी किसके इक्वल होगा, ए सी बी के इक्वल होगा। ठीक है स्टूडेंट, कौन सा angle A B C equal होगा एंगल ए सी बी के। डन बात, कहाँ से लिया आपने ये, ध्यान रखना इसको इक्वेशन नंबर क्या मान लीजिए फर्स्ट, ये कहाँ से लिया आपने, बाय थ्योरम नंबर आपको पता है सेवन पॉइंट टू से। ठीक है, पूरा लिख लिया आप थ्योरम। डन बात, थ्योरम सेवन पॉइंट टू क्या कहती है कि भाई थ्योरम सेवन पॉइंट टू ये कहती है कि angle opposite to equal side are equal. ठीक है, कि अगर जो एंगल अपोजिट में हो किसी इक्वल साइड के तो वो दोनों भी क्या होते हैं, एंगल भी इक्वल ही होते हैं, यानी कि एंगल ए बी सी किसके इक्वल है, ए सी बी के। कोई प्रॉब्लम स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है। डन बात। अब इस वाले ट्रायंगल को ले लो, कौन सा ट्रायंगल ए सी डी, इस वाले ट्रायंगल में आप देखते हैं इसमें आपको क्या दिखेगा। डन, तो इन ट्रायंगल ए सी डी में, इन इस ट्रायंगल में क्या है, ए सी किसके इक्वल है, ए डी के इक्वल है। ये मैंने ऊपर लिख भी दिया बल्कि। डन बात, क्योंकि मैंने कहा था ना ए बी ए सी है और ए बी ए डी भी है। ठीक है, तो यानी कि ए सी और ए डी भी आपस में इक्वल होंगे, लिखा हुआ है, या तीनों इक्वल कर रखे हैं, यहीं से भी पकड़ सकते हो A C equal to A D. Done बात, तो ए सी किसके इक्वल है स्टूडेंट, ए डी के इक्वल है। बात समझ में आ रही है? इसको आप क्या लिखेंगे, फ्रॉम अबव। ठीक है, ऊपर आपने देख लिया होगा यहाँ पे कि यहाँ पे आपको दिख गया होगा। डन बात कि ए सी किसके इक्वल है, ए डी के इक्वल है, इसलिए मैंने ये पहले लिख दिया। आई बात समझ में, ताकि यहाँ पे आपको कोई दिक्कत ना हो स्टूडेंट। तो जब ये और ये इक्वल है, ये और ये इक्वल है, तो आप बोल सकते हो कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि opposite opposite angles of equal side, opposite side are equal. ठीक है, कि अपोजिट एंगल जो होते हैं किसके, equal side of an isosceles triangle are equal, ये दोनों इक्वल होंगे। जैसे यहाँ पे लिया तो एंगल ए सी डी किसके इक्वल होगा, एंगल ए डी सी के। ठीक है, तो इसको आप लिख दें कि एंगल ए सी डी किसके इक्वल होगा, एंगल ए डी सी के इक्वल होगा। ठीक है स्टूडेंट, ये आपने कहाँ से लिखा, मैंने कहा इसको आप पहले इक्वेशन नंबर टू मान लें और लिख दें रीजन बाय थ्योरम कौन सी पढ़ी थी हमने, ये सेवन पॉइंट टू वाली थ्योरम आपको बता रखी है। क्लियर। अब जरा ध्यान दें स्टूडेंट, यहाँ पे आपको एक तो ये वाला दिख रहा है और ये वाला। अब देखिए आपको ये आपको लाना है कि B C D right angle है, बी सी डी। अब बी सी डी किस किस का सम है, देखिए बी सी डी आपका एक तो इसका सम यानी कि ए सी बी का और प्लस होना चाहिए क्या आपका ए सी डी। तो ए सी डी तो बिल्कुल सही है, लेकिन जो ए सी बी हो थोड़ा इधर हो गया राइट हैंड में, तो क्यों ना मैं इसको उधर लिख दूं, ऐसा कर दो ना इसको एंगल ए सी बी इधर कर दो और एंगल ए बी सी इधर कर दो। ठीक है जी, अब मानना इसको इक्वेशन फर्स्ट, यहाँ पे इसको मत मानिए। ठीक है, अब ऐसा क्यों किया, देखिए ऐसा इसलिए किया स्टूडेंट क्योंकि मैंने कहा आपको ये वाला एंगल राइट एंगल लाना। देखिए बी सी डी, तो बी ये है, सी है, डी। अब ये बी सी डी किसका सम है, इसका और प्लस इसका, इन दोनों को अगर ऐड करेंगे तो ये पूरा एंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा? तो इस वाले एंगल का नाम क्या है, ए सी बी। तो ए सी बी थोड़ा इधर लिख दिया था ना आपने, तो इधर लिख दो इसको, इधर इधर कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसा करने में, इधर और ये इधर, ठीक है, ऐसा इसलिए किया। तब मैं इसमें ए सी डी ऐड कर दूंगा। ए सी डी कहाँ दिख रहा था, वो ये ए सी डी, समझ में आया ऐसा क्यों लिखा? चलिए तो आप इन दोनों इक्वेशन को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। आप लिखेंगे adding equation first and second. इसीलिए स्टूडेंट मैंने इनको पहले ही रिवर्स नहीं किया, इसलिए मैंने इनको आपको पहले समझाने की कोशिश की भाई रिवर्स क्यों किया इसको, क्योंकि ये दोनों ऐड करेंगे तो क्या बनाएंगे, ये ये आपका एंगल बी सी डी बना देंगे, ठीक है। तो इनको लेफ्ट हैंड का लेफ्ट हैंड जुड़ेगा, राइट हैंड का राइट हैंड, तो एंगल ए सी बी में क्या ऐड होगा, एंगल ए सी डी। इधर आपका एंगल ए बी सी में क्या ऐड होगा, angle A D C add हो जाएगा, ठीक है जी। अब A C B plus A C D, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए स्टूडेंट, आपका A C B plus A C D, तो ये प्लस ये क्या बन गया आपका, पूरा बी सी डी बन गया, ठीक है। यही तो मैं समझाना चाह रहा हूँ, एंगल बी सी डी बन गया पूरा, डन। इसको आप ऐसे रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी, ठीक है। A B C plus angle A D C अभी हमको मालूम नहीं है, क्यों नहीं मालूम, क्योंकि कहीं से इंफॉर्मेशन है ही नहीं इसके बारे में। तो अब पता कैसे चलेगा कि ये कितना होगा, इसको 90 दिखाना ना मुझे। एक काम करते स्टूडेंट, इनमें क्या करो आप, एडिंग करो, ठीक है, ऐड कीजिए, एडिंग एंगल बी सी डी, यानी कि ये वाला एंगल, ठीक है, ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ इसको क्या कीजिए, मैंने कहा ऐड कीजिए, ठीक है, इस एंगल बी सी डी को। अभी बताऊंगा ऐसा क्यों कर रहे हैं, देखिए अभी आपको रीजन बताएंगे कि बी सी डी हम दोनों तरफ ऐड क्यों कर रहे हैं। तो देखिए इधर भी जुड़ेगा बी सी डी तो ऑलरेडी था, फिर एक और बी सी डी आपने ऐड कर दिया, डन बात। चलिए यहाँ पे देखिए A B C, A D C और ये आपका एंगल क्या है, ए बी सी है, प्लस एंगल क्या है मैंने कहा ए डी सी भी है, और प्लस क्या ऐड कर दिया आपने, बी सी डी ऐड कर दिया। इधर तो हो जाएगा टू टाइम्स, सेम हो गया ना, तो angle B C D two times हो गया, ठीक है। अब इधर जरा समझिए कि इससे फायदा क्या हुआ हमारा, बी सी डी बोला ना कि ऐड करके फायदा क्या हुआ। देखो ये एंगल कौन सा आपका बी है, ये एंगल कौन सा आपका डी, ये एंगल आपका सी है, आई बात समझ में, बी डी सी। तो आपका बी एंगल भी है, डी एंगल भी आ गया और सी एंगल भी आ गया, यानी कि सी मतलब पूरा। देखिए A B C, A D C और बी सी डी, ध्यान से देखिए इनमें तीन एंगल आ रखे हैं, बीच वाला होता है ना एंगल बी डी और सी, यानी कि बी डी सी, तो बी ये है, डी ये है और सी ये पूरा आ गया। तो आपको पता है ट्रायंगल कौन सा बन गया, बी सी डी। तो बी सी डी एक ट्रायंगल है और ट्रायंगल के एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री, सही बात है। तो ये पूरा आपका कितना हो गया स्टूडेंट, 180 डिग्री आ गया। कहां से लिखा आपने, आपको पता होना चाहिए सम ऑफ एंगल्स, ठीक है, वो कितना होता है 180 डिग्री। और किस में हुआ ये ध्यान रखना, ये बैठ रहा आपका ट्रायंगल कौन सा बैठ रहा है, मैंने कहा बी सी डी वाला ट्रायंगल बैठ रहा है। देखिए B C D, देखिए बी डी और सी एंगल, तीन एंगल आ रहे ना, बी भी आ रहा, सी भी आ रहा और D, B D C, B D C, done बात। तो इन तीनों का सम कितना होगा 180 डिग्री। रीजन लिख दिया कि कौन सा ट्रायंगल बन रहा है, बी सी डी, और सम ऑफ एंगल कितना होता है 180 डिग्री होता है किसी ट्रायंगल के एंगल का सम। तो टू कहाँ जाएगा अपॉन में, तो angle B C D equal to आ गया 180 डिग्री अपॉन टू, तो दैट इज 90 डिग्री, ठीक है। तो आपका इंप्लाइज दैट लिख सकते हैं हम, एंगल बी सी डी आ गया 90 डिग्री। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, लैंग्वेज में लिख देंगे जैसा उसने कहा था कि क्या, hence angle B C D is a right angle. कैसा एंगल है स्टूडेंट, राइट एंगल है। कोई दिक्कत यहां तक आपको कोई भी प्रॉब्लम आई होप नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट, ठीक है। इस तरह से हमने ये क्वेश्चन कर लिया, ठीक है। बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवन आपका काफी अच्छा क्वेश्चन है, आपको मेरे हिसाब से ये जल्दी भी समझ में आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी, समझते इसको बढ़िया से। एबीसी कैसा ट्रायंगल है स्टूडेंट, एक राइट एंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है। अब राइट एंगल आपको पता है, यानी कि एक एंगल कितना डिग्री का होना चाहिए, 90 डिग्री का होना चाहिए। और बल्कि समझा भी रखा कि कौन सा होगा, कि ए वाला होगा 90 कि बी वाला होगा कि सी वाला होगा। इतना पता है कि ABC is a right angle triangle, इतना पता है कि एक एंगल 90 होगा, तो समझा रखा कौन सा है। In which angle A 90 degree, यानी कि एंगल ए आपका 90 डिग्री है, ठीक है स्टूडेंट। तो आपको इंफॉर्मेशन मिल गई कि कौन सा एंगल होगा आपका 90, ए वाला, ठीक है। क्योंकि अगर हमको नहीं मालूम ये चीज तो हम कंफ्यूज रहेंगे कि ए वाला है 90 कि बी वाला है कि सी वाला। तो उसने खुद ही दे दिया था कि एंगल ए 90 डिग्री है, डन। एंड ए बी किसके इक्वल है, ए सी के। तो कह रहा है find angle B and angle C. तो मुझे क्या बताइए, वो कह रहा है कि एंगल बी और एंगल सी के वैल्यू आपको बताने, ठीक है स्टूडेंट। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, मैंने कहा सिंपल तरीके से इसको हम करेंगे, डन। तो देखिए आपका ट्रायंगल एबीसी बन गया। अब ए यहीं पे क्यों लिया आपको पता चल गया होगा साफ साफ, क्योंकि ए वाला क्या दिखाना 90 डिग्री, क्योंकि अगर ये इंफॉर्मेशन ना होती तो हमें थोड़ा दिक्कत होती कि कौन सा है 90, तब हम जनरली बी को लेते हैं। लेकिन यहाँ पे उसने साफ साफ कहा है कि एंगल ए को आप 90 डिग्री माने। अब आपकी मर्जी बी इसको मान लो या सी, यानी कि पिक्चर आपको ना खुद ड्रॉ करना पड़ेगा स्टूडेंट। ये एनसीईआरटी बुक में आपको पिक्चर नहीं मिलेगा, ये खुद ड्रॉ करना पड़ेगा आपको। तो इतना कंफर्म था कि एंगल ए को 90 करना है, तो एक ही तो 90 होगा। एक ट्रायंगल आप बनाओगे उसमें एक ही 90 डिग्री हो सकता है, जिसको हम क्या बोलेंगे, जिसको हम बोलेंगे राइट एंगल, ठीक है, बात क्लियर है। तो ये 90 डिग्री हो गया, तो ए ही हो गया। अब आपकी मर्जी बी इसको मान लो, सी इसको मान लो, या बी इसको मान लो, सी इसको मान लो, रटने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो गिवन में आपके पास क्या है स्टूडेंट, गिवन में आपके पास है triangle A B C is a right राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है जी। राइट एंगल ट्रायंगल मतलब जिसमें एक एंगल 90 डिग्री हो और दे भी रखा कि दैट इज एंगल ए कितना डिग्री है इसमें, 90 डिग्री है, और इसमें स्टूडेंट दो साइड इक्वल भी है, ए बी किसके इक्वल है, ए सी के, तो ए बी तो ये हो गया ये वाला, और ए सी ये वाला हो गया, यानी कि ये साइड इसके इक्वल है। इसका मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल तो है ही, साथ में कैसा ट्रायंगल भी है, आइसो आइसोसेलेस ट्रायंगल भी, यानी कि जिसमें दो साइड इक्वल होती है। डन बात। चलिए तो इसको हम यहाँ से लाते हैं इसको, ठीक है, टू फाइंड, आई बात समझ में, टू फाइंड करना इसको शुरू करते हैं। तो देखिए इसको स्टूडेंट फाइंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको ये वाली इंफॉर्मेशन लेनी पड़ेगी, ठीक है, कि in triangle A B C, in triangle A B C दिख रहा होगा आपको, ए बी सी ट्रायंगल है, ठीक है जी। इसमें आपको क्या पता है कि ए बी किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है। डन बात। ये कहाँ से लिया आपने, गिवन से, ये आपको गिवन है। तो स्टूडेंट जब ये ये दोनों साइड इक्वल हैं तो अभी बताया थ्योरम 7.2 क्या कहती है कि ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। देखिए ये वाली साइड इसके इक्वल, तो क्या कहती है थ्योरम 7.2, 7.2 यही कहती है कि angle opposite, angle opposite to equal side, ठीक है, एंगल अपोजिट, जो एंगल होते हैं अपोजिट में किसके, इक्वल साइड के, ठीक है, आर इक्वल, वो क्या होते हैं इक्वल, यानी कि ये एंगल बी किसके इक्वल होगा, एंगल सी के, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं so angle B equal to होगा एंगल सी के। कहां से बोल रहा हूं मैं, ये ध्यान रखना, बाय थ्योरम, आपको पता होगा थ्योरम कौन सी है, 7.2 हमने प्रूव कर रखी है, ठीक है, पूरी पूरी आपको दिखना चाहिए। आप चाहे तो कॉपी को घुमा ले, अगर कोई शक है आपको तो ऐसा ही देखिए एक तरह से, देखिए ये वाला इसके इक्वल, तो ये अपोजिट एंगल क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। डन, आई बात समझ में, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो कि सर कैसे बोल रहे हो आप, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसको बताया। तो देखिए एंगल बी और एंगल सी इक्वल आ गए। तो अब स्टूडेंट आप क्या करेंगे, आपको पता है भाई कि सम ऑफ ऑल एंगल क्या होता है ट्रायंगल में, 180 होता है, ठीक है। आई बात समझ में कि sum of sum of angles कितना होता है, 180 डिग्री। ये आपको ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है, ध्यान रखना, किसकी है ये, बाय ट्रायंगल प्रॉपर्टी, ये पीछे पढ़ा रखा है मैंने, ठीक है। ट्रायंगल की प्रॉपर्टी भी आपको बता रखी कि भाई सम ऑफ एंगल कितना होता है, 180 डिग्री होता है, आपको पता होना चाहिए। तो सम ऑफ एंगल शॉर्ट में लिखा, यानी कि एंगल्स कितने हैं, तीन है, angle A plus angle B plus angle C equal to 180 degree, तीन ही तो एंगल है, ए बी और सी। डन बात। तो देखिए एंगल ए, एंगल ए का वैल्यू हमको नहीं मालूम है, इसको ऐसे रहने दो फिर, ठीक है स्टूडेंट। आई बात समझ में, एंगल ए बल्कि हमको मालूम है, देखिए एंगल ए तो साफ साफ पता है कितना डिग्री है, 90 डिग्री, तो यहाँ पे तो आपका आ जाएगा student 90 degree plus angle B और एंगल सी क्या है, दोनों इक्वल है, तो या तो एंगल बी को सी लिख दो या एंगल सी को ही बी लिख दो। चलो सी को ही बी लिख दो ना, दोनों को मतलब एक जैसा लिख दो, या तो बी को सी कर दो या फिर सी को बी कर दो। तो सी को बी लिख दिया क्योंकि दोनों इक्वल है, इक्वल टू 180 डिग्री, ठीक है। बी और बी एंगल टू टाइम्स हो गया एंगल बी, तो 90 उधर गया, किसका हो जाएगा, माइनस का, तो ये हो गया माइनस का। कितना बचा जी आपका बैलेंस, आपका बैलेंस बचा 90 डिग्री। तो टू कहाँ जाएगा, अपॉन में, तो एंगल भी हो गया 90 degree upon two, that is हो गया आपका कितना स्टूडेंट, आपका कट करके आ जाएगा 45 डिग्री, ठीक है। तो एंगल बी 45 हो गया और बी और सी दोनों इक्वल है, सो आपका एंगल सी भी कितना हो जाएगा 45 डिग्री। तो देखिए ये तो हमको पहले समझ में खुद ही आ जाना चाहिए। देखिए ये 90 है तो 100% ये इन दोनों का सम कितना होगा 90, क्योंकि 90 और 90 क्या होता है 180। हमको पता है कि एंगल के जो ट्रायंगल होता है, कोई भी ट्रायंगल हो, उसके तीनों एंगल का सम क्या होता है 180। तो अगर ये खुद ही 90 है तो बाकी कितना बचा 90 तो बचा, क्योंकि 90 90 180 हो जाएगा। तो इतना तो खुद ही लग रहा है कि इन दोनों का सम 90 होगा। और ये पता है हमको कि आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये साइड इसके इक्वल है, तो ये एंगल इसके इक्वल है, इसका मतलब ये 45 होगा, ये 45, 45, 45, 90 और 90 180। तो ये तो देखने से ही लग जाता हमको शुरू से ही कि ये 45 आना चाहिए, ये भी 45 आना ही चाहिए, ठीक है स्टूडेंट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। तो चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर एट है और यही आपका इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन भी, और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए show that the angles of an equilateral triangle, आपको क्या करना है, सो सो that करना है कि angle of an equilateral triangle, ठीक है। आपको पता होना चाहिए इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसकी ऑल साइड इक्वल होती हैं, यानी कि तीनों साइड क्या होंगी इक्वल। आपको दिख रहा होगा ये आपका एबीसी ट्रायंगल, ये ट्रायंगल खुद बनाना पड़ेगा, बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है, कि एबीसी एक ट्रायंगल है और ये कैसा ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल मतलब जिसकी तीनों साइड इक्वल हो, मतलब ये वाली इसके इक्वल, ये वाली इसके इक्वल, तीनों आपस में इक्वल हो, उसी को आप इक्विलेटरल ट्रायंगल बोलते हो। तो आपको क्या शो करना है कि show that the angles of an equilateral triangles are 60 degree, कि जो एंगल्स होते हैं ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये ईच ऑफ कितना होता है 60 डिग्री होता है, मतलब ये भी 60, ये भी 60 और ये भी 60। 60 को थ्री टाइम, टाइम ऐड कर लो, 60 plus 60 plus 60 that is 180 आ रहा, बिल्कुल सही आ रहा, सही है। तो ये आपने सुना भी होगा बल्कि कि जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, यानी कि जिसमें तीनों साइड इक्वल होती हैं, उसका ईच एंगल कितना डिग्री होता है स्टूडेंट, 60 डिग्री होता है। 60 प्लस 60 120 प्लस 60 180, बिल्कुल सही आ रहा है। लेकिन आपको शो करके लाना है कि show the angles of an equilateral triangle are 60 degree, ये आपको शो करना है। तो आपको मान लेते हैं कि लेट कर लो, जब आप इसको सॉल्व करेंगे स्टूडेंट तो आप लेट कर लेना कि ठीक है कि लेट ट्रायंगल एबीसी आपने मान लिया, ठीक है, बी एन इक्विलेटरल ट्रायंगल। कैसा ट्रायंगल है स्टूडेंट, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, डन बात, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है जी। और इसमें आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, तीनों साइड इक्वल होती है, ठीक है। तो आप लिखेंगे इन विच या सच दैट भी आप लिख सकते हैं, इन विच ए बी किसके इक्वल होगा, बी सी के, और बी सी किसके इक्वल होगा, सी ए के, ठीक है।
A B equal to B C equal to C A. बात समझ में आ गई क्यों लिखा हमने, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों साइडें इक्वल होती हैं। ठीक है स्टूडेंट, कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। अब देखिए थोड़ा सा आपको लाना है कि शो करना है कि एंगल्स ऑफ किसके इक्विलेटरल ट्रायंगल का वो 60 डिग्री, यानी कि ईच एंगल एक्चुअली एक्चुअली यहाँ पे ऐसे भी लिखा सक-, आ सकता है कि so that each angle of an equilateral triangle are 60 degree, और बल्कि यहाँ भी लिखा हुआ ईच, ठीक है, तो यहाँ पे भी लिख सकता है ईच, या यहाँ भी लिख दिया कि so that angles of an equilateral triangle are 60 degree each. Each मतलब हर एक एंगल, ठीक है, हर एक एंगल आपको 60 डिग्री लाना है। डन बात। चलिए तो देखते हैं कैसे इसको करते हैं। तो इस ट्रायंगल एबीसी में लेंगे, इन ट्रायंगल एबीसी में, ठीक है स्टूडेंट। चलिए आप कहीं से भी इसकी इंफॉर्मेशन पकड़ सकते हैं, पहले इसको ले लो, जनरल आपको ये दिख रहा है कि ए बी किसके इक्वल है, सी ए के इक्वल है। यहाँ से देखिए A B equal to C A, done बात। तो आप लिखिए यहाँ पे सिंस कि ए बी किसके इक्वल है, सी ए के इक्वल, ठीक है, या इसको आप ए सी भी लिख सकते हैं डायरेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। A B equal to A C, ये कहाँ से लिखा आपने, ये एक्चुअली ये गिवन है आपके पास, ठीक है। गिवन मतलब गिवन क्यों है, गिवन इसलिए क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल था, ठीक है। बात समझ में आ गई स्टूडेंट, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी आपको बताया था कि जब दो साइड इक्वल है, इसको अभी भूल जाओ इसको कि ये इक्वल है, ठीक है, अभी केवल दो पे कंसिडर करो, तो इसको अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाओ कि ये इक्वल है, डन बात। तो अभी ये एक तरह से किसकी तरह दिख रहा है आपको, आइसोसेलेस ट्रायंगल की तरह। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड क्या होती हैं, इक्वल होती है, तो उनके अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे स्टूडेंट, यहाँ पे आप बोल सकते हो सो एंगल बी किसके इक्वल होगा, एंगल सी के। आई बात समझ में, एंगल बी किसके इक्वल होगा, एंगल सी के। आप इसको क्वेश्चन नंबर क्या मान ले, फर्स्ट, और रीजन लिखना पड़ेगा आपको बाय थ्योरम नंबर कौन सी थी ये, 7.2। क्या कहती है थ्योरम 7.2 कि एंगल अपोजिट के जो एंगल अपोजिट में होते हैं, ठीक है, किसके, इक्वल साइड के, आर इक्वल, तो वो भी क्या होते हैं, इक्वल ही होते हैं। बात क्लियर स्टूडेंट। तो अभी आपने किस किस को लिया, ए बी और सी ए। अब आप किसको ले लें यहाँ पे, इन दोनों को आप ले लें, ठीक है, इन दोनों को पहले आप इसके को लिया, अब आप बी सी और सी ओ को ले लो, क्योंकि एंगल बी और एंगल सी आ गया। तो अब एक्चुअली छूटा कौन है इसमें, एक एंगल ए ही छूट गया, ठीक है। तो आप इन दोनों को भी ले सकते हैं, ए बी और बी सी को, ठीक है, कोई प्रॉब्लम इनमें भी नहीं है, या इसको और इसको भी ले सकते हो। आप रटना कुछ भी नहीं है स्टूडेंट, आप चाहे तो इन दोनों को ले लो, ठीक है जी, इन दोनों को भी ले सकते हो आपस में, या इन दोनों को भी ले सकते हो, ठीक है। तो आप लिखेंगे अगेन, ठीक है, अगेन ये वाला ले लो ना कि बी सी किसके इक्वल है, सी ए के, तो B C equal to C A, C A को मैं ए सी बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ स्टूडेंट, ए सी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई बात समझ में, यहाँ तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। B C equal to A C, ये भी आपने कहाँ से लिखा, इक्विलेटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है, यानी कि गिवन है। तो B C equal to A C है। अब ध्यान देना बी सी किसके इक्वल लिया, ए सी के इक्वल। तो थोड़ा इसको मैं घुमा रहा हूं आपकी हेल्प के लिए, देखिए जरा कॉपी को मैं घुमा रहा हूं, ठीक है, ताकि मैं आपको बढ़िया करके समझा पाऊं कि बी सी में किसके इक्वल बोल रहा हूं, ए सी के। तो जब इक्वल साइड है तो उनके अपोजिट एंगल क्या होंगे, इक्वल, यानी कि ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, यानी कि एंगल बी किसके इक्वल होगा, एंगल ए के। ध्यान रखना स्टूडेंट, एंगल बी किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल ए के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख लें, so angle B equal to angle A, this is equation number two. ये भी आपने कहाँ से लिखा, बाय थ्योरम नंबर 7.2 जो आपको मैंने पीछे पढ़ा रही थी, ठीक है, डन बात। तो ये भी इक्वल हो गए। तो ये देखिए फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से देखिए, from equation first and second से आप क्या बोल सकते हो कि एंगल बी सी के इक्वल और एंगल बी ए के इक्वल है, यानी कि ए और सी भी इक्वल होंगे। तो आप बोल सकते हो कि तीनों एंगल, एंगल बी इक्वल है किसके, एंगल बी को और एंगल सी के, यानी कि तीनों एंगल ही आपस में इक्वल होंगे। इसको चाहो तो आप इक्वेशन नंबर थर्ड मान लीजिए। समझ में आया तीनों इक्वल क्यों किया भाई, बी सी के इक्वल है, बी ए के, इसका मतलब ए और सी भी इक्वल होंगे, तो A equal to B equal to C, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा यहाँ पे आप कैसा भी कॉम्बिनेशन लेना, ठीक है, ए इसके इक्वल ले लो, इसके इसके इक्वल ले लो, ठीक है, कोई रटने वाली बात है नहीं। मैंने इसको इसको लिया, इसको इसको लिया, आप चाहते हो इसको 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 ले लो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात है ही नहीं, डन बात। तो आपको पता है स्टूडेंट कि मैं बोलूंगा कि सम ऑफ एंगल्स कितना होता है, ये बताया आपको, सम ऑफ एंगल्स क्या होता है ट्रायंगल का, 180 डिग्री होता है, ठीक है। आई बात समझ में, एंगल सम प्रॉपर्टी, बात समझ में आ रही है, पढ़ाया था मैंने आपको, क्या पढ़ाया था, एंगल सम प्रॉपर्टी किसकी, ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, of any triangle, of any triangle, किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल का जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। अब सम ऑफ एंगल यानी कि कितने एंगल है, 3, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। तो आप लिख दें यहाँ पे angle A plus angle B plus angle C equal to 180 degree. आप देखिए स्टूडेंट ए बी सी तीनों इक्वल है, या तो सबको बी कर दो या सबको सी कर दो या सबको ए कर दो, यानी कि एंगल ए ही कर लेता हूं बल्कि मैं सबको, कोई दिक्कत क्यों किया, क्योंकि तीनों इक्वल है। तो बी की जगह भी ए लिख दिया, सी की जगह भी ए, या आप ए की जगह भी बी लिख दें और सी की जगह बी, या तो मतलब या तो ए लिख दो सबको या बी लिख दो या सी लिख दो, बात एक ही है। 180 डिग्री, इन तीनों को ऐड करोगे 3 टाइम हो गया एंगल ए, ठीक है स्टूडेंट, 180 डिग्री और 3 कहाँ जाएगा आपका, अपॉन में आ जाएगा। तो आप बोलोगे एंगल ए कितना आ गया आपका 183 अपॉन में 3, तो दैट इज सिक्स, सिक्सटी डिग्री आ गया, ठीक है। तो आप देखेंगे स्टूडेंट एंगल ए कितना आ गया, 60 डिग्री। अब देखिए from equation first, from equation first से आप, सॉरी थर्ड से, हाँ थर्ड से क्या बोल सकते हो कि एंगल बी बी के इक्वल है और सी के इक्वल है, यानी कि एंगल बी इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका 60 हो जाएगा, एंड एंगल सी भी कितना हो जाएगा आपका 60 हो जाएगा। क्यों, क्योंकि तीनों आपस में इक्वल है, तो जो ए होगा वही बी होगा वही सी होगा, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं देयरफॉर या हेंस, हेंस, ठीक है, कि द एंगल्स, कि द एंगल, शॉर्ट में ऐसा लिख देता हूँ, ठीक है, of an equilateral इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है, ट्रायंगल वो कितना होता है student, triangle are 60 degree each, each मतलब हर एक, कि हर एक एंगल इसका 60 डिग्री होता है। और अगर आप तीनों को ऐड करेंगे 60 प्लस 60 प्लस 60 दैट इज 180 आएगा, 100% आपका रिजल्ट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत आसान था, आपने सॉल्व कर लिया, ठीक है स्टूडेंट। आई होप आपको पूरा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching this video.